तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं जो भी हमारे tie beam है, उन tie beam के नीचे आप ये ईंट देख रहे हैं, इसके नीचे ईंट की कंस्ट्रक्शन करी गई है। इस ईंट की कंस्ट्रक्शन की कोई ज़रूरत नहीं थी, ये वेस्टेज ऑफ मनी है। इस मिट्टी को इस बाउंड्री वॉल से बाहर ना गिरे, सिर्फ यहाँ पर हमें ज़रूरत होती है, अंदर की दीवारों में हमें कोई ज़रूरत नहीं होती है। ये खुद ही लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ईंटों की इसमें कंस्ट्रक्शन करी गई है। तो ये खुद से लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है, तो इसके नीचे ईंट लगाने का कोई बेनिफिट नहीं होता है। हर दीवार के नीचे यहाँ आप देख सकते हैं कि ईंट की चनाई करी गई है, जबकि एक लोड जो है वो बीम्स और इस कॉलम पे हमारा जो है डिपेंडेंट होता है। अगर ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, जैसे इस कंडीशन में आप देख सकते हैं डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, तो इसमें हम लगा सकते हैं, क्योंकि इसकी डिस्टेंस जो है करीब 17 से 18 फुट से ज़्यादा है। तो कुछ कंडीशन।